हेलो दोस्तों कैसे हो आप स्वागत है आपका मेरे चैनल घर की रेसोई में आज हम आपके लिए लिए हैं नवावी सेवई चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं नवावी सेवई बनाने के लिए महीन वाली सेवई ली है जो मार्केट में आसानी से मिल जाएगी हमने एक पैकेट से यानी डेल सो ग्राम सेवई ली है इसे क्रश कर लेंगे एकदम छोटे चोटे टुकडों में अब गैस पर एक कढ़ाई चड़ाकर उसमें दो टेबल सेवई ढालें पिर उसमें में सेवई डाल कर लो मीडियम व्लेम में रोष्ट करेंगे सेवई को लो फ्लेम पर रोश्ट करना है नहीं तो यह जल सकती है क्योंकि ये बहुत ही हलकी होती है देखिए फ्रेंट सेवई धीरे-धीरे रोष्ट हो रही है कुछ मीठा खाने का मान हो तो ये डिस बहुत ही असानी से और जल्दी बन जाती है इसी तरह से लो फ्लेम पर सेवई को चलाते हुए भून लेता है ताकि सेवई अच्छे से रोष्ट हो सके ब्राउन वाली सेवई ज्यादा देर रोष्ट नहीं करनी पड़ती है एक वाइट वाली सेवई आती है उसे ज्यादा देर तक रोष्ट करना पड़ता है इसलिए हमें ब्राउन वाली सेवई ही लेना चाहिए वाइट सेवाई को भी बना सकते हैं लेकिन ब्राउन वाली बेस्ट होती है सेवाई को चलाते हुए लगबग 10 मिनट हो चुके हैं सेवाई रोश्ट हो चुकी है अब उसमें 4 टेबल स्पून पीसी वी चीनी डालेंगे आप चाहें तो बिना पीसी चीनी भी इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन उसको पिगलने में टाइम लगेगा इसलिए पीसी वी चीनी बेस्ट है तीन टेबल स्पून मिल्क पाउडर डालेंगे आप चाहें तो इसकी जगह बहुत ही हल्का गर्म एक कप दूद इसमें डाल सकते हैं अगर आप मिल्क पाउडर की जगह दूद का इस्तमा ऴृच बड़ कर रहे हैं, इन दोनों को सेवईयों में टाल क अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अब हम अधा टीसपून के वड़े में पूड कलरा दो सेवाईयों में डाल देंगे खाने वाले रंग को भी अच्छे से सेवाई में मिक्स कर देंगे आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिएगा जैसे मिल जूल गई है अब इसे थोड़ी देर के लिए ठब कर रख देंगे दूस में डाल कर मिक्स कर लेंगे आप चाहें तो दोनों में से जो भी पाउडर हो आपके पास इस्तमाल कर सकते हैं पास कंडेंस मिल्क ना हो तो चीनी का इस्तमाल भी कर सकते हैं दोनों पाउडर को दूद में मिक्स करके दूद में थोड़ा थोड़ा डाल कर चलाते जाएंगे एकदम से नहीं डालेंगे यह सारे process low flame पर ही करना है नहीं तो दूद जल सकता है यह गोल दूद में डालेंगे तो दूद काड़ा हो जाएगा देखिए दूद काड़ा हो गया है अब जो सेवाई हमने भून के रखी थी वे एक base लेंगे जिसमें सेवई का आधा इससा ट्रांसफर कर देंगे उसे कटोरी की मदद से प्रस कर देंगे आप चाहें तो कोई भी बेस ले सकते हैं अच्छे से प्रस करने के बाद उसमें कुछ ड्राइफ फ्रूट्स हमने काटके रखे हुए हैं वो डाल देंगे कस्टर्ड और करन फलोर का घूल गरम दूद में नहीं बनाना है अभ दूद गरम हो गया है उसे सिवईयों पे हल्का गुर्णगुना डालेंगे सिवईयों के ऊपर डाल देंगे सिवईयों पर अच्छे से डालने के बाद जो आदी सिवईयं हमने रखी थी उस सिवहि को दूद को धखते हुए फैला देना है दूद को कस्टर्ड की तरह गाड़ा नहीं करना है सिवहिएो को दूद पर अच्छे से इस्पट करें ताकि दूद दिखें नहीं सिवहिएो को प्रेस पिल्कुल भी नहीं करना है अब ड्राइफ फ्रूट से सजाकर फ्रिज में दो घंटे के लिए रखने के बाद ये अच्छे से सेट हो गया है देखे कितना ज़्यादा रिच डिलेशेज और क्रीमी सा लग रहा है तो देखिए आ गया ना मूँ में पानी इस रेसिपी को एक बार ट्राइफ जरूर करिए अगर ये रेसिपी पसंद आती है तो लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल नभूले धन्यवाद